दोस्तो अगर आपको भी Morpho के अंदर Registration fail, some serial number is already Registration की Error आ रही है, तो केसे आप इस problem को हटाओगे, वो इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखे, यहाँ पे देखे, Morpho के अंदर basically Error या फिर problem आ रही थी, तो मैंने इसे किस तरीके से अटाया है इस Error को, तो ध्यान से समझे, अब क्या होता है कि आपका कभी-कभी Morpho के अंदर ये Error लिखा जाए, तो मैं आपको दो-तिन तरीके बताओँगा इस वीडियो के अंदर, जिससे आप अपने problem अटाओगे या फिर fix परोगे, तो सबसे पहले क्या कीजिए, आप अपनी phone की setting को open कीजिए, और उसके बाद apps के उपर click कीजिएगा, apps के उपर click करने बाद यहाँ पर आपके phone की सारे apps आ जाएंगे, जिस्ट आपको Morpho के अंदर चले जाना है, या पर आपको Morpho application जो है open कर लेनी है, या पर आप देखे Morpho कहा है, और इसके उपर click करके इसका data clear करना है, आपको storage या फिर data जो है clear कर दीजिएगा, और उसके बाद आपको फिर से अपने Morpho को device के साथ आपके connect कर लेना है, और उसके बाद आपकी problem हट जाएगी, fix हो जाएगी, और बाकि अभी भी दिक्कत आ रही है, अभी भी आपका Morpho device connect नहीं हो रहा है, यही सेम error आपको show हो रही है, तो उस case में आपको आपके phone को पूरी तरह से receipt करना होगा, क्योंकि इसके अलावा यहाँ पे कोई भी other option नहीं है, आपको पूरी तरह से phone को receipt करना है, तभी आपका Morpho device, आपके device के मतलब phone के साथ connect होगा, receipt करने से पहले backup ले लिजेगा सारा, और उसके बाद आप यह सारी process कीजे, या फिर receipt करने से पहले एक बार अपना Morpho device, Morpho जो application है उसे uninstall कर दीजे, और वापे से install करके भी check कीजे, तो तिन तरिके try कीजे, problem आपके fix हो जाएगी,